च्छतिस गड़ के दुर्ग भिलाई में माल से भरे ट्रेक्टर की लूट करने वाले दो आरोपियों को पुलिस ने काबू कर लिया है दोनों आरोपी ट्रक को लेकर फरार हो गए थे आपको पता दे कि च्छतिस गड़ के दुर्ग भिलाई में एस्पी रोहित जहा पत्रकारों से रूबर हुए इस दोरान उन्होंने कहा कि आठ नवंबर की राच साई लीला धर्म काटा तिरंगा चोक खुरसी पार के पास ट्रक को खड़ा किया गया था ट्रक में वायर बंडल लोड था अग्या चोर ट्रक को माल समेत लेकर फरार हो गए थे ट्रक चालक वे मालिक भगवती चंडन ने साथ नवंबर को गोदावरी इसपाथ सिल्तरा रायपूर से एचबी वायर लोड किया था जिसकी कीमत 11 लाक रुपए थी ट्रक को धर्मकाटा में खड़े कर चालक अपने घर कल्यान नगर चावनी चला गया ट्रक को हथ खोज स्थित्फ फैक्टरी में माल को खाली करना था लेकिन दूसरा दिन रविवार होने की वज़े से माल फैक्टरी में नहीं उतार पाए चालक धर्मकाटा ट्रक लेने पहुँचा मगर ट्रक को नहीं पाकर परिशान हो गया आसपास खोजबीन करने के बाद ट्रक नहीं मिलने पर घटना की शिकायत खुरसी पार पुलिस थाने में दर्ज कराई गई फिर पुलिस नहीं रास्ते में लगे सीसी कैमरो को बारीकी से चेक किया जिस पर पता चला कि ट्रक में डीजल डालने बाइक में यूवक पहुँचे थे क्योंकि ट्रक में डीजल पहले से नहीं था बाइक को देखने के बाद पुलिस की टीम खोजने में जुट गई जिसके चलते पुलिस आरोपी तक पहुँची आरोपी से कड़ाई से पूझ साच करने पर उसने बताया कि उसने अपने अन्य साथी तिल्दा नेवरा निवासी अतुल सगरवन्शी के साथ मिलकर चोरी करने की योजना बनाई थी पुलिस ने बताया कि टॉल नाका से बचते हुए दोनों आरोपियों का महराश्टर की और निकलने का प्लान था मगर सफल नहीं हो पाए ट्रक चोरी कर साथ दिन होने के बाद भी दोनों नहीं बेच पाए दिवाली आ गई इस वज़े से दोनों ने सुरक्षित जगे पर ट्रक को छिपा कर रख दिया तिवार के खत्म होने के बाद दोनों ट्रक को बेचने की फिराक में लग गए इस दोरान दोनों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया दोर्ग बिलाई से राजेंदर गाडे वे सुनील सौनी की रिपोर्ट अलक्ति है अलक्ति है आसे ही लें स्कोब है पाने के लिए बल आइकन को फ्लिक कर आए हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हन्ने वाल करें और स्थक्राइब करें इन्नला है करें-और ere